हेलो चिल्ड्रेन आज हम हिंदी व्याकरण पुस्तक की पार्ट थ्री वाक्य और वाक्य रचना का अध्ययन करेंगे। इस पाठ में हम जानेंगे वाक्य किसे कहते हैं और वाक्य की रचना कैसे की जाती है। बच्चों, जब सार्थक शब्दों को एक क्रम से लिखते हैं और उनसे एक अर्थ निकलता है, तब उसे वाक्य कहते हैं। सार्थक शब्द का मतलब है ऐसे वर्ड जिसका कोई अर्थ हो। जैसे, अमन घर जाता है, यह एक वाक्य है, क्योंकि इसमें शब्दों का क्रम सही है और इससे एक अर्थ भी निकलता है। अब इन वाक्यों को देखें। घर तुम जाते हो, यह वाक्य गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इसमें शब्दों का क्रम सही नहीं है। अब सही वाक्य होगा, तुम घर जाते हो। इसी तरह सौरभ खाता है आम, यह वाक्य भी गलत है, क्योंकि इसमें भी शब्दों का क्रम सही नहीं है। सही वाक्य होगा, सौरभ आम खाता है। इसी तरह रही है नाच स्नेहा, इसमें भी शब्दों का क्रम सही नहीं है, इसलिए यह वाक्य भी गलत है। सही सही वाक्य होगा, स्नेहा नाच रही है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सार्थक शब्दों के मेल से वाक्य बनता है। वाक्य कैसे बनता है? सार्थक शब्दों के मेल से, और इसमें शब्दों का सही क्रम होना आवश्यक है। अब वाक्य की परिभाषा, वाक्य की परिभाषा पढ़ो। सार्थक शब्दों के जिस समूह से कोई अर्थ प्रकट हो उसे वाक्य कहते हैं। जैसे अमन घर जाता है, माला पुस्तक पढ़ती है। बच्चों, अब आप जान गए होंगे कि वाक्य किसे कहते हैं और वाक्य की रचना कैसे की जाती है।